पॉपकिन बाद कि हर दो मेहद है और आप सभी का स्वागत कते है अपनी इसने फीसों में दूस्तो आज यहाँ पे हम लोग बात करेंगे रियल्मी एकस two के बारे में तूस्तो आप सभी को बताए ये रियल्मी ने स्वाट पो को चाइना में लॉंच कर दिया है और सायब जल्दी ही रियलमी अपनी इस नए स्मार्ट फोन को इंडिया पे भी लॉंच करने वाला है तो आज इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे इसकी स्पेसिफिकिशन की बारे में चाइना की प्राइस की हिसाब को हम लोग इंडिया अगर यह स्मार्ट फोन लॉंच हो गया तो क्या उसे खरीदना अच्छा होगा या फिन नहीं इसके बारे में चलिए दोस्तों सुरू करता है ऐसा в बात क्या में तो इसमार्मी ऐसा प्रेंड जो बहुत अच्छी अच्छी फीचर बहुत कम दाम में बजट फ्रेनली प्राइस में आफर कर राह आँख रहा है अगर आप बात करें रीज़ियर मिफाइब प्रों की रियल्मी एक्स की रियं है XT की तो यह ऐसे smart phones है जो बरियाद options लेके आते हैं बरियाद specifications लेके आते हैं और एक budget friendly price में लेके आते हैं दोस्तों गर बात किया जाए Realme X2 की तो यहाँ पे आप लोगो Color OS 6 मिल जाएगा जो बेस है Android 9 मतलब Android 5 पे यहाँ पे अगर बात करें इस phone के design की तो यहाँ पे यह phone बहुत ही खुबसरत एक phone निकल के आ चुका है यहाँ पे इसकी display में आप लोगो 6.4 inch का Full HD Plus display मिल जाएगा जो एक Super AMOLED display है मतलब बहुत ही बहतरीन quality का एक display आप लोगो यहाँ पे दिखने को मिलेगा अगर हम लोग बात करें इस smartphone की processor की तो यहाँ पे Qualcomm का Snapdragon 730G लगा गया है जो एक बहुत ही बहतरीन सा processor है अगर आप gaming बगरा करते हो तो मतलब अगर आप यहाँ पे high resolution पे PUBG बगरा खेलते हो तो आपको कोई lag डिखने को नहीं मिलेगा अगर हम लोग बात करें इस smartphone की RAM की तो आप लोगो 6GB और 8GB दो RAM option मिल जाएगे जहाँ पे आप लोगो 64GB और 128GB की दो storage option मिलेगा और इस storage को आप microSD card के जडिये बरहा भी पाओगे आगे अगर हम लोग बात करें smartphone की camera की तो rare में आप लोगो चार camera मिल जाएगा जिसमें से पहला जो camera है वो है 64MP का primary camera जिसका aperture है F1.8 दूसरा जो camera है वो है 8MP का wide angle camera तीसरा जो camera है वो है 2MP का depth sensor और चोठा जो camera है वो है 2MP का macro lens मतलब यहाँ पे आप चोटी से चोटी सीजो से लेके बरिया से बरिया photograph आप उठा पाओगे बात करें अगर वीडियो recording की तो यहाँ पे वीडियो stabilization जैसे software वी है जिससे आप लोग बहुत अच्छी तरह से वीडियो recording भी कर पाएंगे अगर बात किया जाए selfies की तो यहाँ पे आप लोगों को 32MP का एक selfie camera मिलेगा जिससे आप बहुत ही खूपसर बहुत ही बरिया से selfies उठा पाओगे अगर आप लोग बात करें इस phone की connectivity options की तो लगबग सारे connectivity options जैसे dual valty, bluetooth, wifi सारे connectivity options आप लोगों को यहाँ पे मिल जाएगा साथी भी यहाँ पे अगर बात किया जाए इस smartphone में रहने वाले sensors थी तो हर तरह की sensors आप लोगो इस smartphone पे मिलेगा अगर बात करें इस smartphone की battery की तो यहाँ पे आपनों को 4000 mh की battery मिल रही है जो 30 watt walk 4.0 को support करता है मतलब अगर आप यहाँ पे game खेल खेल के battery को खतम भी करोगे तो जल्दी से जल्दी आप इस battery को recharge भी कर पाऊगे यहाँ पे price के अगर बात किया जाए तो यहाँ पे चाइना पे जो price पे launch हुआ है उसके अगर बात करें तो यहाँ पे 6GB और 64GB वाला जो variant है उसका price चाइना में रखा गया 1599 यांद की जिसके Indian value करीबा निकलता है 15900 के आसपास यहाँ पे अगर बात करें हम HGB और 128GB variant की तो चाइना में इसकी price है 1199 की जिसके Indian value करीबा निकलता है 11900 के आसपास यहाँ पे तोस्तों अगर बात क्या जाए इस smartphone की इंडिया पे release की और इंडिया की price की अभी तक confirm नहीं है कब तक हो जाएगा लेकिन अगर यह इसी price point पे launch हो जाता है मेरे ख्याल से यह 14 से लेके 18 के 20 में launch हो जाएगा इंडिनों smartphone और अगर इतने ही price point में यह smartphone इंडिया प बूला जा सकता है क्योंकि यहाँ पर आप लोगो डिस्प्ले अच्छा मिल जाएगा फोन की जो quality है वो भी अच्छा है प्रोसेसर भरिया है बैटरी बरिया है कैमरे की तो अब बात करीब गया ही जाना ने चाहिए क्योंकि चार कैमरे अभी तक किसी smartphone में आप लोगो नहीं लगता है क्या sound क्या realme smartphone को इंडिया पर भी launch करेगा और करेगा तो कितने price point पर करेगा तो आप लोग खरी दोगे दोस्तों आज के लिए इतना ही आसकता ही वीडियो आप लोगो अच्छा लगा तो लाइक तो करी दिजेगा अगर देख रही हमारे facebook page पे तो हमारी space को आइकन को दबा दीजिएगा ताकि हमारी notification आप लोगों मिलते रहें दोस्तों आज के लिए इतना ही जैहन भारत माता की जैए